Desi Agro में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही बेसिक इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ जो लमसम हर गाड़ी में, हर ट्रैक्टर में होता है, बट बहुत ही कम लोग जानते हैं कि उसका यूज़ क्या है और कुछ लोगों ने बताया भी है बट पूरी तरह से एक्सप्लेन नहीं किया। तो मैं आपको बता दूं, आप अपने ट्रैक्टर के बारे में मैक्सिमम जानकारी आपको खुद मिल जाएगी, कहीं जाने की आपको ज़रूरत नहीं है। कैसे मिलेगी वो सब मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले शुरू करते हैं सॉकेट को। देख सकते हैं आप इसको, इसको 7 pin socket बोलते हैं, 7 पिन trailer socket. तो trailer socket का मतलब ये है कि प्रॉपर उन्होंने ट्राली के लिए नहीं बोला, ट्रेलर बोल दिया है, बट ये ट्राली के लिए होता है क्योंकि ट्रैक्टर में लगा हुआ है। अब इसका यूज़ क्या है? इसका यूज़ ये होता है, बहुत सी ऐसी ट्रालियाँ बनाई गई हैं जिनमें एक पीछे इंडिकेटर, साइड इंडिकेटर्स और ब्रेक्स लाइट वगैरह का ऑप्शन दिया होता है। उसके लिए इस सिस्टम को बनाया गया है कि जैसे आपने ट्राली कनेक्ट किया और पीछे से लाके सॉकेट को लगा दिया। अब सॉकेट को लगाने के बाद क्या यूज़ होगा, आपने ब्रेक लगाया तो पीछे पता चल जाएगा जो भी बंदा आ रहा है। इसके लिए सिस्टम को बनाया गया है ताकि एक्सीडेंट वगैरह ना हो, क्योंकि ट्राली काफ़ी लंबी हो जाती है ट्रैक्टर में लगने के बाद, तो भाई ट्रैक्टर का इंडिकेटर दिखाई नहीं देगा, इसलिए सिस्टम को बनाया गया। तो अब इसको जानने के लिए सबसे आसान तरीका क्या है कि आपको कुछ करना नहीं है। आप अगर नहीं जानते इसके बारे में तो आप अपने गाड़ी का मैनुअल ले लें। जैसे देख सकते हैं आप, ये है आपका मैनुअल। यहाँ लिखा हुआ है सातवें नंबर पे पिन trailer socket, साफ साफ शब्दों में लिखा हुआ है पिन trailer socket ट्रैक्टर के पीछे स्थित होता है। इसमें ट्रेलर, ट्रेलर में टेल लाइट और साइड इंडिकेटर्स, ब्रेक लाइट और सहायक लैंप लगे होते हैं। ठीक है, इसमें इलेक्ट्रिक कनेक्शन किया जाता है। तो ये इसीलिए बना हुआ है, बहुत ही क्लियर तरीके से मेंशन्ड है। तो आपकी कोई भी गाड़ी हो, मैटर नहीं करता, गाड़ी, हर गाड़ियों में, हर ट्रैक्टर में ये ऑप्शन दिया हुआ है। तो आप अपना मैनुअल खोलें, उसमें देख सकते हैं कि इसका काम क्या है। इस तरीके से आपको बहुत आसानी से पता चल जाएगा कि क्या सिस्टम आपकी गाड़ी में लगा है, उसका काम क्या है और कैसे उसको यूज़ करना है। तो ये कि बहुत ही बेसिक इन्फॉर्मेशन थी जो मुझे लगा कि आप लोगों को बताना चाहिए। अब दूसरी चीज़, जो इसके अंदर सॉकेट लगाया जाता है वो आपने देखा नहीं होगा, मैं अभी थोड़ी देर में आपको दिखा दे, देता हूँ कि वो आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा। मतलब अगर आप ट्राली लिए हो या आप चाहते हो टेस्ट करना तो आप उस तरीके से उसका सॉकेट भी मंगवा के ऑनलाइन लगा के आप चेक कर सकते हो कि कैसे ये काम करता है। यहाँ पे आप इस सॉकेट को देख सकते हो, यही वो सॉकेट है। बीच में आप देख सकते हैं इसमें अंदर की तरफ होल है और जो हमने आपको ट्रैक्टर के अंदर सॉकेट 7 pin socket दिखाया था उसमें वो उभरा हुआ हिस्सा था। तो यही सॉकेट उसमें लगाया जाएगा। आप इसको अमेज़ोन से ख़रीद सकते हो, हमने अमेज़ोन से चेक किया था तो आपको करीब साढ़े चार सौ से छः सात सौ के रेंज में आपको मिल जाएगा। तो यही वाला लेना है आपको अपनी ट्राली के लिए और इसी को आपको उसमें सेट करना है। यही वो सॉकेट है। आपको बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट करने की ज़रूरत नहीं, इसको छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही बेसिक तरीके से लिखा हुआ है, उसी तरीके से आप इसको कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो वॉच करने के लिए धन्यवाद। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें desi Agro. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपका कोई सुझाव हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।